सुप्रभात बच्चों, हिंदी की इस कक्षा में आज फिर आपका बहुत बहुत स्वागत है। और मैं उम्मीद करती हूँ कि आप लोग घर बैठकर ये जो मैं आपको दोहराई करवा रही हूँ, जो पुनरावृत्ति हम लोग कर रहे हैं हिंदी की, ये थोड़ा थोड़ा आप जरूर याद कर रहे हो और कोशिश करना कि लिखने का जरूर प्रयास करना, क्योंकि यदि हमने लिखने का अभ्यास छोड़ दिया तो परीक्षाओं में हमें बहुत मुश्किल हो जाएगी, हमारा फ्लो बना नहीं होगा लिखने का और तब हिंदी का जो पेपर है वो थोड़ा सा लंबा होता है, इसलिए कोशिश करना कि लिखने का अभ्यास जरूर करना। तो आज मैं आपको बेटे मीराबाई के पदों की दोहराई करवाने जा रही हूँ। मीराबाई, जैसे कि आप लोग जानते ही हो कि हिंदी के भक्ति काल की एक कृष्ण भक्त कवित्री हुई हैं और उन्होंने अपनी जितनी भी रचनाएं लिखी वो कृष्ण भक्ति की ही लिखी। बहुत छोटी उम्र में ही ये विधवा हो गई थी और उसके बाद इन्होंने कृष्ण भक्ति में अपना सारा जीवन लगा दिया। लेकिन इनके जो देवर थे उनको पसंद नहीं था कि ये सारा दिन साधु संतों के साथ मंदिरों में कृष्ण भक्ति के गान गीत गाती रहती हैं, तो उन्होंने बड़ी बार इनको मरवाने का भी प्रयास किया, किंतु कृष्ण कृपा से ये हमेशा बचती रही। और परिवार के लोगों के व्यवहार से दुखी होकर मीराबाई जो थी पहले वृंदावन और फिर द्वारिका चली गई और वहां इनका, इन्होंने अपनी देह का त्याग किया, इनका निधन हुआ। तो आज मैं मीराबाई के पदों की दोहराई आपको करवाने जा रही हूं। पहला इनका पद है, बसो मेरे नैनन में नंदलाल। मैं बेटे आपको साथ साथ इनके अर्थ बताती जाती हूं ताकि आपको समझने में आसानी रहे। पहली पंक्ति है, बसो मेरे नैनन में नंदलाल। नंद इनके पालन पोषण करने वाले पिता का नाम, कि हे नंद के लाल यानी हे श्री कृष्ण, आप मेरे आंखों में, आप मेरे नयनों में आकर बस जाओ। मोहनी मूरत सांवरी सूरत नैना बने विशाल। आपकी मूरत जो है बहुत मोहनी है, मन को मोहने वाली है। सांवरी सूरत, आपका जो चेहरा है, आपकी जो सूरत है वो सांवली है। और नैना बने विशाल, आपके नयन बहुत विशाल हैं, बड़े बड़े नेत्र हैं और आपका यह रूप मुझे बहुत पसंद है। मोर मुकुट मकराकृत कुंडल अरुण तिलक दिए भाल। आपने अपने आ, सिर पर मोर के पंखों का मुकुट धारण किया हुआ है। मकराकृत कुंडल, मकर बेटे मगरमच्छ को भी कहते हैं, मछली को भी कहते हैं। तो यहाँ पर मीराबाई जी कहती हैं कि आपने मकर की आकृति के कुंडल धारण किए हुए हैं कानों में। और अरुण तिलक दिए भाल, भाल का अर्थ होता है मस्तक, अरुण मतलब लाल, कि आपने अपने मस्तक पर लाल रंग का टीका लगाया हुआ है।
अधर सुधारस मुरली राजती। अधर का अर्थ होता है होंठ, सुधारस यानी बहुत ही अमृत के समान, आपके होंठों पर अमृत के समान मुरली शोभा दे रही है। राजती यानी शोभा देना। उर वैजंती माल, उर का अर्थ होता है हृदय, और आपके हृदय पर वैजंती माला शोभित है, वैजंती माला सुंदर लग रही है। शुद्र घंटिका कटी तट शोभित, नूपुर शब्द रसाल। आपकी कटी कटी यानी कमर पर छोटी छोटी घंटियाँ जो हैं वो शोभा दे रही हैं। आ, बेटे माँ यशोदा क्या करती थी कि नन्हे से बाल कृष्ण की कमर पर छोटी छोटी घंटियाँ बाँध देती थी ताकि वो यहाँ वहाँ जब भी इधर उधर जाएँ तो माँ को पता हो कि मेरा जो कृष्ण है वो कहाँ है। तो यहाँ इसी कृष्ण के बाल रूप का वर्णन करते हुए मीराबाई जी कहती हैं कि आपकी कमर पर छोटी छोटी घंटियाँ शोभा दे रही हैं और नूपुर शब्द रसाल, नूपुर का अर्थ होता है पायल, और आपके पैरों में जो पायल है वो भी बहुत मीठा स्वर कर रही है, बहुत मीठी ध्वनि कर रही है, यानी पायल से बहुत अच्छी आवाज़ आ रही है। मीरा प्रभु संतन सुखदाई, भक्त बछल गोपाल। मीराबाई इस अंतिम पंक्ति में कहती हैं कि मेरे प्रभु मेरे प्रभु श्री कृष्ण संतों को सुख देने वाले हैं और भक्तों की रक्षा करने वाले हैं। मेरे जो कृष्ण हैं, मेरे जो आराध्य देव हैं, वो अपने सभी संतों पर, अपने सभी भक्तों पर कृपा करते हैं। बेटे, यहाँ पर मैं एक बात आपको और बता दूँ कि जब भी आपने किसी भी कविता का या किसी मीराबाई के पदों का या दोहा, दोहों का जो है आपने सरल अर्थ जब करना है तो उसके साथ ही पहले प्रसंग अवश्य लिखना है और प्रसंग में हमने ये लिखना है कि जो प्रस्तुत पद है या प्रस्तुत दोहा है या प्रस्तुत कविता का अंश जिसे हम पद्यांश कहते हैं, वो कहाँ से लिया गया है और किस कवि या कवित्री के द्वारा लिखा गया है। तो यहाँ पर इस मीराबाई के पदों का प्रसंग जो हम लिखेंगे उसमें हम यही बताएँगे कि प्रस्तुत पद हमारी हिंदी की पाठ्य पुस्तक में से मीराबाई की पदावली में से लिया गया है और इस पहले पद में मीराबाई ने श्री कृष्ण के बाल रूप का वर्णन किया है। हाँ जी बेटा, मीराबाई का जो दूसरा पद है वह मीराबाई उसमें इस बात की ओर इंगित कर रही हैं, इस बात की ओर इशारा कर रही हैं कि जो श्री कृष्ण है वही मेरे सर्वस्व हैं और मुझे उनके अलावा किसी से कोई लेना देना नहीं है। पहली पंक्ति है, मेरे तो गिरिधर गोपाल, दूसरो ना कोई। गिरिधर, गिरी का, गिरिधर का अर्थ होता है गोवर्धन पर्वत को धारण करने वाले। जैसे मैंने आपको कक्षा में भी बताया था कि एक बार इंद्र के प्रकोप से जब सारे गांववासी जो थे वो बाढ़ में डूबने लगे या चारों तरफ़ जब बाढ़ का माहौल हो गया तो श्री कृष्ण ने अपनी छोटी उंगली से गोवर्धन पर्वत को उठाकर उसके नीचे सारे गाँव को शरण दी थी। तो तब से उन्हें गिरिधर कहा, कहा जाने लगा, यानी गोवर्धन पर्वत को उठाने वाला। तो यहाँ पर मीराबाई कहती हैं, मेरे तो गिरधर गोपाल दूसरो ना कोई, कि मेरा कौन है? मेरा अपना तो केवल वह गिरिधर गोपाल है, दूसरा कोई भी मेरा अपना नहीं है। जाके सिर मोर मुकुट मेरो पति सोई, जिनके सिर पर मोर पंखों का मुकुट शोभा दे रहा है, वही मेरे पति हैं, वही मेरे सर्वस्व हैं, वही मेरे सब कुछ हैं। तात मात भ्रात बंधु, तात यानी पिता, मात यानी माता, भ्रात यानी भाई और बंधु यानी सखा, कि मेरे पिता, माता, भाई, बंधु, सखा, आपनो ना कोई, मेरा कोई भी अपना नहीं है, मैं इन रिश्तों को अपना नहीं मानती, क्योंकि मेरा सब कुछ जो है वो श्री कृष्ण ही है। छाड़ी दे कुल की कानी कहा करे कोई। आ, कानी का अर्थ होता है मर्यादा। जैसे मैंने आपको बताया कि श्री कृष्ण के प्रेम में जो मीराबाई डूबी हुई थी और साधु संगतों साधुओं की संगति करती थी, तो उनके देवर ने ये कहा कि इन्होंने अपनी कुल की मर्यादा मिट्टी में मिला दी है, यानी इन्होंने शर्म हया लाज सब छोड़ दी है। तो यही इसी बात को इशारा करते हुए मीराबाई जी यहाँ कहती हैं कि मैंने कुल की मर्यादा छोड़ दी, कहा करे कोई, अब कोई कुछ भी कहे, लेकिन श्री कृष्ण के प्यार में, उनके प्रेम में मैंने कुल की मर्यादा का त्याग कर दिया। संतन ढिग बैठी बैठी लोक लाज खोई। संतों के ढिग यानी संतों के साथ बैठ बैठ कर मैंने अपनी लोक लज्जा सब छोड़ दी है, मुझे किसी की परवाह नहीं है। आंसुअन जल सींची सींची प्रेम बेली बोई। मैंने अपने आंसुओं के जल से सींच सींच कर अपने मन में जो कृष्ण का प्रेम था उसकी बेल को बोया है। मैंने उस बेल का पालन पोषण किया है, उसे सींचा है। अब तो बेल फैल गई, आनंद फल हुई। और अब कृष्ण के प्रेम की जो बेल मैंने बोई थी वह फैल गई है। मतलब मैं कृष्ण के प्रेम में बहुत आगे जा चुकी हूँ और अब मुझे उससे आनंद की प्राप्ति होती है, मुझे कृष्ण भक्ति से प्रसन्नता मिलती है।
भगत देखी राज़ी भई, जगत देखी रोई। यहाँ पर मीराबाई कहती हैं कि मैं अपने जो भक्ति के मीठे मीठे फल जो लगे हैं, वो मैं चखना चाहती हूँ और अब भक्तों को देखकर मुझे प्रसन्नता होती है। जो श्री कृष्ण की भक्ति करते हैं, उन्हें देखकर मुझे प्रसन्नता होती है। भगत देखी राज़ी भई, यानी मैं प्रसन्न हो गई भक्तों को देखकर, और जगत देखी रोई। और यह संसार जो आज भी अपने कामों में उलझा हुआ है, जो मोह माया के बंधनों में बंधा हुआ है, इस संसार को देखकर, जगत को देखकर मैं रो पड़ती हूँ। अंतिम पंक्ति में मीराबाई जी कहती हैं, दासी मीरा लाल गिरिधर, तारो अब मोही। वे कहती हैं कि हे गिरिधर, हे गिरी को उठाने वाले, हे पर्वत को उठाने वाले श्री कृष्ण, मीराबाई आपकी दासी हैं, तारो अब मोही, अब मेरा उद्धार मुझे आप ही तारो, यानी मेरा उद्धार अब आप ही करो, इस संसार से मेरा उद्धार आप ही करो। तो यह जो पद है मीराबाई के कृष्ण प्रेम को वर्णन करता है कि वे कृष्ण के प्रेम में पूरी तरह से डूब गई हैं और उन्हें अब किसी की भी परवाह नहीं है। हाँ जी बेटे, अब इस पदावली के जो लघु प्रश्न हैं वो हम लोग थोड़ा सा मैं आपको बता देती हूँ। श्री कृष्ण ने कौन सा पर्वत धारण किया था? आप लोगों को पता चल ही गया होगा कि श्री कृष्ण ने गोवर्धन पर्वत धारण किया था। दूसरा प्रश्न है, मीरा अपने नयनों में किसे बसाना चाहती हैं? तो मीरा अपने नयनों में श्री कृष्ण को बसाना चाहती हैं। तीसरा प्रश्न, श्री कृष्ण ने किस प्रकार का मुकुट और कुंडल धारण किए हैं? श्री कृष्ण ने मोर के पंखों का मुकुट और मकर की आकृति के कुंडल धारण किए हैं। अगला चौथा प्रश्न है, मीरा किसे देखकर प्रसन्न हुई और किसे देखकर दुखी हुई? तो मीरा जो है वे कृष्ण के भक्तों को देखकर प्रसन्न हुई और इस संसार को देखकर जो मोह माया में डूबा है उसे देखकर दुखी हुई। अगला प्रश्न, संतों की संगति में रहकर मीरा ने क्या छोड़ दिया? संतों की संगति में रहकर मीरा ने लोक लाज मर्यादा सब छोड़ दी। अगला प्रश्न, मीरा अपने आंसुओं के जल से किस बेल को सींच रही थी? मीरा अपने आंसुओं के जल से श्री कृष्ण के प्रेम रूपी बेल को सींच रही थी। पदावली के दूसरे पद में मीराबाई गिरिधर से क्या चाहती हैं? पदावली के दूसरे पद में मीराबाई गिरिधर से चाहती हैं कि वे अब उनका उद्धार करें, उन्हें इस संसार से तार दें, इस संसार से मुक्ति प्रदान करें।
तो बच्चों, मैं उम्मीद करती हूँ कि ये जो मीराबाई के पद हमने आज दोहराए हैं, इनको आपने अच्छी तरह से समझ लिया होगा। इस वीडियो के बाद आप कृपया अपनी पुस्तक लेकर बैठिए और इसमें जो व्याकरण है उसका थोड़ा सा अभ्यास कीजिए और जो प्रश्न है उनको एक बार अच्छे से समझकर इनको अपने मन में बिठाओ ताकि परीक्षाओं में आप बिल्कुल भी ना भूलो। तो उम्मीद करती हूँ रोज थोड़ा थोड़ा आप पढ़ते जाओगे। कहते हैं ना कि थोड़ी थोड़ी बूंदों से जल का घड़ा भी भर जाता है। तो अगर आप थोड़ा थोड़ा पढ़ते जाओगे रोज तो जरूर आप जो है वो जिंदगी में आगे बढ़ोगे और बहुत अच्छे अंक लेकर पास होगे। धन्यवाद बेटा, अपना ध्यान रखिए।